नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ Shipra Saini. Popular Front of India के खिलाफ NIA ने जबरदस्त कार्रवाई की, जिसके बाद pfi की रैली में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी लगे। लेकिन उसके बाद अब देश में सियासत बेहद ज्यादा गर्मा गई है। देश विरोधी नारेबाजी करने वाली pfi के समर्थन में अब Lalu Prasad Yadav की पार्टी आरजेडी भी आ गई है। दरअसल आरजेडी के ही एक नेता Shivanand Tiwari का एक बेहद चौंकाने वाला बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद नारे पर बयान दिया है। उनका कहना है कि ये नारा सिर्फ प्रोटेस्ट का इजहार है, ऐसा नहीं है कि वह पाकिस्तानी हो गया। इस तरह से अब पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने वालों का समर्थन Lalu Prasad Yadav की पार्टी आरजेडी कर रही है। वहीं दूसरी ओर आपको बता दें, बिहार में आरजेडी के साथ nitish kumar की पार्टी जेडीयू ने गठबंधन किया और उसके बाद बिहार की सत्ता पर काबिज हो गई है। लेकिन अब, आ, BJP के नेता और केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने ये साफ कर दिया है कि आने वाले दिनों में या आने वाले चुनावों में nitish kumar के साथ गठबंधन का कोई मतलब नहीं है, यानी उनके साथ गठबंधन किसी भी कीमत पर नहीं होगा। ये साफ तौर पर केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने कह दिया है। लेकिन सबसे पहले बात आरजेडी के नेता Shivanand Tiwari के उस बयान की करेंगे, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि, आ, सिर्फ ये प्रोटेस्ट का इजहार है, पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाना ये कोई पाकिस्तानी नहीं हो गया। इससे आपको बता दें, आरजेडी के नेता Shivanand Tiwari ने दरअसल BJP नेता नितेश राणे के उस बयान पर टिप्पणी की, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि पुणे में pfi के समर्थन में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने वाले सभी को चुन चुन के मारेंगे। ये उनकी तरफ से बड़ा बयान सामने आया था, जिस पर Shivanand Tiwari ने ये कहा कि पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा एक प्रोटेस्ट का इजहार है, ऐसा नहीं है कि वो पाकिस्तानी हो गया, ये विरोध कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि आपको चिढ़ा रहा है, पर आप कैसे जवाब दे रहे हैं, आप चुन चुन कर मारने की बात करते हैं, उसी का ये रिएक्शन है। ये आरजेडी के नेता Shivanand Tiwari हैं, जिन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने वालों का समर्थन किया है। और जाहिर तौर पर हैरानी इस बात की होती है कि ये तमाम जो नेता है ये हिंदुस्तान में रहते हैं, ये हिंदुस्तान में अपनी राजनीति करते हैं, हिंदुस्तान में कमाते हैं, लेकिन इस तरह से पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने वालों का समर्थन करते हैं और इसी को लेकर अब BJP आरजेडी पर हमलावर हो गई है और BJP प्रवक्ता शहजाद पूनावाला की ओर से बयान दिया गया है। उन्होंने बाकायदा ट्वीट किया है और लिखा है कि आरजेडी के Shivanand Tiwari ने पुणे में pfi के विरोध में जिस तरह से नारे लगाए गए उस पर पाक समर्थक नारों का बचाव करते हुए ये कहा कि ये केवल विरोध का संकेत है। पाकिस्तान आतंकवाद का निर्यात करता है। 26/11 के आयोजन और आरजेडी का ये मानना है कि पाकिस्तान जिंदाबाद ठीक है। इतना ही नहीं, BJP नेता राम कदम ने भी आरजेडी नेता Shivanand Tiwari के इस बयान को लेकर उन पर अटैक किया है और कहा है कि भारत की धरती पर देश विरोधी नारे स्वीकार नहीं किए जाएंगे। विरोध के बजाय कुछ पार्टियां समर्थन कर रही हैं जो कि गलत है। तो इस तरह से अब BJP के तमाम नेता एक के बाद एक आरजेडी पर हमलावर हैं। Lalu Prasad Yadav की पार्टी है आरजेडी और किस तरह से अब देश विरोधियों का समर्थन ये लोग कर रहे हैं, किस तरह से पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने वालों का समर्थन किया जा रहा है। और दूसरी ओर वहीं आपको बताती है महाराष्ट्र में जिस तरह से pfi की रैली में ये पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे हैं, उसके बाद अब महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना जो कि राज ठाकरे की पार्टी है, उन्होंने अब विरोध प्रदर्शन का ऐलान किया है। सिर्फ इतना ही नहीं, pfi की रैली में लगे देश विरोधी नारों के खिलाफ ये विरोध प्रदर्शन बुलाया गया है। हालांकि pfi ने ईडी की कार्रवाई के विरोध में ये रैली निकाली थी जिसमें पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे। अब फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले की जांच कर रही है। तो वहीं महाराष्ट्र में भी तमाम राजनीतिक प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है, जहां तमाम जो BJP के नेता हैं, तमाम राज्यों के जो मुख्यमंत्री हैं, डिप्टी सीएम हैं, वो ये कह रहे हैं कि इन तमाम लोगों पर उचित कार्रवाई होगी। तमाम प्रतिक्रियाओं का दौर जारी है, लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि आरजेडी के नेता Shivanand Tiwari इस तरह से इन देश विरोधियों का और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने वालों का समर्थन कर रहे हैं। ये उस पाकिस्तान का समर्थन कर रहे हैं जो लगातार भारत में आतंक परोसता रहा है। लेकिन इन सब के बीच बिहार में जिस तरह से सियासत गरमाई हुई है, जिस तरह से बिहार में सत्ता परिवर्तन हुआ है, nitish kumar ने BJP से गठबंधन तोड़कर आरजेडी यानी Lalu Prasad Yadav की पार्टी के साथ मिलकर सत्ता पर वो काबिज हुए, उसके बाद लगातार राजनीतिक प्रतिक्रियाओं का दौर जारी है। और इस बीच केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah, जो कि BJP के चाणक्य कहे जाते हैं, उन्होंने बिहार में आने वाले वक्त में जो चुनाव होने हैं उसको लेकर तस्वीर अभी से स्पष्ट कर दी है। दरअसल Amit Shah ने बिहार BJP के लिए 2024 के लोकसभा चुनाव और 2025 विधानसभा चुनाव की रणनीति अब साफ कर दी है। उन्होंने साफ तौर पर यह कहा है कि BJP लोकसभा चुनाव के बाद और विधानसभा चुनाव से पहले अपना मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित कर देगी। और उन्होंने ये भी कहा कि हमने अपने पूर्व सहयोगी और बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar के भविष्य के किसी भी गठबंधन के लिए सभी दरवाजे बंद कर दिए हैं। यानी nitish kumar जो कि BJP से उन्होंने गठबंधन तोड़ा और कहा यह जा रहा है कि दरअसल वो 2024 में प्रधानमंत्री का दावेदार बनना चाहते हैं, जिसके लिए उन्होंने BJP से गठबंधन तोड़ दिया। लेकिन इसके बाद अगर nitish kumar BJP से गठबंधन भी करना चाहे तो Amit Shah ने ये साफ कर दिया है कि गठबंधन के सारे रास्ते nitish kumar के साथ अब बंद हो चुके हैं। और ऐसा शायद पहली बार होगा जब BJP बिहार में अपने सीएम के चेहरे की घोषणा चुनाव से पहले करेगी। बिहार के लिए दूसरी बड़ी बात ये होगी कि वो इस बार पूरी ताकत के साथ और पूरी तरीके से अपने दम पर अकेले चुनाव लड़ने के मूड में नजर आ रही है BJP. यानी BJP कहीं ना कहीं अब बिहार में भी आ, कोशिश यही है कि Nitish kumar जो कि सत्ता में है, आने वाले वक्त में जो चुनाव होंगे आ, उसे उखाड़ फेंका जाए और इसके तहत रणनीति कहीं ना कहीं अभी से ही शुरू हो चुकी है। और यही वजह है कि हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने बिहार का दौरा किया और ऐसे में ये साफ हो गया है कि दरअसल जो BJP अब तक बिहार में मुख्यमंत्री का चेहरा साफ नहीं करती थी, लेकिन अब वो मुख्यमंत्री का चेहरा चुनाव घोषणा से पहले ही उतारेगी और ये साफ कर दिया है केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने। दरअसल किशनगंज में एक बैठक के दौरान उन्होंने पार्टी कार्यकर्ताओं को महागठबंधन के पक्ष में मजबूत जातीय समीकरण पर ध्यान न देने को कहा है। उन्होंने तमाम ऐसे राज्यों का उदाहरण दिया है जो कि अब जाति जो कहीं ना कहीं विभाजन होता है उससे ऊपर उठ रहे हैं, जातीय समीकरण वहां नहीं है। और ऐसा ही एक उदाहरण देते हुए Amit Shah ने ये कहा कि अगर सिर्फ सामाजिक गठजोड़ की पार्टियों को चुनाव जीतने का काम कर रहे थे तो उत्तर प्रदेश के चुनाव में क्या हुआ। अखिलेश यादव, यहां तक कि मायावती और जयंत चौधरी सभी एक साथ आए, लेकिन फिर भी BJP पूर्ण बहुमत से उत्तर प्रदेश में आई है। यानी उन्होंने साफ कहा है कि अब तमाम राज्य, यहां तक कि उत्तर प्रदेश और बिहार भी जातीय समीकरण से ऊपर उठ रहे हैं, तो ऐसे में उसमें लोग ना पड़े और आने वाले वक्त में BJP पूरे दमखम के साथ बिहार में चुनाव लड़ेगी और nitish kumar के साथ कोई गठबंधन नहीं होगा। तो एक तरफ आरजेडी जिसके साथ nitish kumar ने गठबंधन किया है वो पाकिस्तान और पाकिस्तान के जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद नारे लगाने वालों का समर्थन कर रही है और दूसरी तरफ केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने nitish kumar को बड़ा झटका दिया है और ये साफ कर दिया है कि आने वाले वक्त में विधानसभा चुनाव बिहार में जो होंगे उसमें BJP दरअसल nitish kumar के साथ गठबंधन नहीं करेगी, ये साफ कर दिया है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें Comment बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।